नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं Urja Global लिमिटेड स्टॉक के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम देखा जाए तो दोस्तों Urja Global पर काफ़ी अच्छी तेज़ी हम लोग को लास्ट मार्केट पर नजर आई, पर अभी के लिए देखा जाए तो अब कल के सेशन पर क्या देखने को नजर आ सकता है और साथ ही साथ अभी के टाइम कंपनी के चार्ट पैटर्न को लेकर कल के सेशन को लेकर क्या अपडेट होने वाली है और अभी के टाइम देखा जाए तो कंपनी के आने वाले रिजल्ट्स के जो टारगेट है वो क्या हो सकते हैं, तो वो भी यहाँ पे जानने वाले हैं। साथ ही साथ अभी के टाइम एक्सपर्ट की क्या राय होने वाली है इस स्टॉक पर। तो अभी के टाइम देखा जाए तो इस स्टॉक में दोस्तों जो प्राइस सत्रह रुपये दस पैसे पर लास्ट मार्केट नजर आई थी। उसी बीच अगर यहाँ पे देखा जाए तो लास्ट मार्केट पर जो देखने को मिला कि जो हाईएस्ट प्राइस सत्रह रुपये पचहत्तर पैसे जो नई ऐड हुई थी, उस वो पिछले वन ईयर का जो हाई था वो भी नया ऑलरेडी ऐड हुआ। तो मार्केट में अभी के टाइम देखा जाए तो दोस्तों पॉजिटिव जो आंकड़े हैं वो अभी के लिए काफ़ी अच्छे हम लोग को मिल रहे हैं। साथ ही अगर यहाँ पे बात की जाए बेसिक पर, तो बेसिक जो निकल के आता है कि लास्ट अगर पिछले पाँच सेशन की बात की जाए तो पिछले पाँच सेशन के अंदर तेरह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत का जो रिटर्न है वो यहाँ पे पे आउट होता हुआ नजर आता है। उसी के साथ साथ अगर बात की जाए लास्ट एक महीने की, तो लास्ट एक महीने का जो रिटर्न यहाँ पे देखा जाए तो लगभग बयालीस प्रतिशत का जो रिटर्न है वो हम लोग को पे आउट होता हुआ मिलने वाला है, जो सिंगल शेयर के ऊपर देखने को नजर आएगा। उसी के साथ में बेसिक पर अगर देखा जाए तो पाँच रुपये पाँच पैसे का उछाल रहेगा। तो अभी के लिए देखा जाए तो लास्ट छः महीने का जो रिटर्न है वो भी यहाँ पे इकहत्तर पॉइंट छियासी प्रतिशत का एक मल्टी बैगर रिटर्न यहाँ पे देखने को नजर आता है और सात रुपये दस पैसे की जो उछाल है वो एक सिंगल शेयर पर हम लोग को मिल रही है। क्योंकि पिछले टाइम जब मैंने आप लोग को बताया था कि दोस्तों स्टॉक की जो प्राइस है यहाँ पे नौ रुपये के आसपास तब थी, तब मैंने आप लोग को बताया था कि स्टॉक में धीरे धीरे जो टारगेट है वह इंक्रीज होंगे, एक साथ जो टारगेट है वो इंक्रीज नहीं होगा कभी भी किसी भी स्टॉक में। अगर किसी ना किसी बाई चांस किसी स्टॉक में होता है तो वो यहाँ पे देखा जाए तो उसमें जब कंपनी में सारी जो पॉजिटिविटी अगर अवेलेबल हो तब जाके यहाँ पे हो सकता है। पर अभी के टाइम देखा जाए तो इस स्टॉक पर कुछ नेगेटिविटी भी है तो कुछ पॉजिटिविटी पर कुछ कुछ खामियां जो देखने को मिल रही है तो वो यहाँ पे बेसिक पे जो निकल के आती है, मेरे को जो ज़्यादा अभी के लिए मेरे ओपिनियन पर जो निकल के आता है कि कंपनी का जो पी रेशियो है वो अभी के टाइम पाँच सौ पच्चीस पॉइंट जीरो दो का जो देखने को मिल रहा है, तो ये मेरे ओपिनियन के मुताबिक दोस्तों ज़्यादा नेगेटिव है। क्योंकि दोस्तों अभी के लिए देखा जाए तो कंपनी का दोस्तों एक पी रेशियो जो होना चाहिए वो कम से कम होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो स्टॉक की जो प्राइस है उससे आधा से भी कम यहाँ पे होना हो सके। अगर यहाँ पे देखा जाए तो पाँच से लेकर दस से ज़्यादा यहाँ पे जो है किसी कंपनी का पी रेशियो नहीं होना चाहिए। तो अभी के लिए देखा जाए तो इस स्टॉक का जो पी रेशियो जो मिलता है वो हम लोग को पाँच सौ पच्चीस का जो काफ़ी कई गुना ज़्यादा देखने को इस स्टॉक की प्राइस से भी ज़्यादा हम लोग को मिल रहा है। तो कंपनी में इस प्रकार की जो नेगेटिविटी है वो ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिल रही, क्योंकि दोस्तों दस परसेंट जो नेगेटिविटी है इस स्टॉक पर है, बाकी नब्बे प्रतिशत जो डेटा है वो काफ़ी पॉजिटिव है। पर जो दस प्रतिशत नेगेटिविटी है वो पूरे नब्बे प्रतिशत को दोस्तों लॉस में डुबा सकती है। इतनी ताकतवर जो है नेगेटिविटी जो है वो दस प्रतिशत वाली रहने वाली है। फिलहाल दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो तो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल जरूर से सेलेक्ट कर। दोस्तों अभी के लिए अगर कंपनी का चार्ट पैटर्न अगर देखा जाए तो चार्ट पैटर्न पर अभी के टाइम काफ़ी अच्छे आंकड़े हम लोग को मिलने वाले हैं, क्योंकि लास्ट सेशन पर काफ़ी अच्छी कैंडल्स यहाँ पे बनती हुई नजर आती है। सर्किट का जो सिग्नल था वो काफ़ी अच्छा देखने को नजर आया था और अभी के लिए देखा जाए तो मार्केट में जो मोमेंटम जो रैली है वो काफ़ी बढ़िया देखने को नजर आने वाली है, क्योंकि अभी के टाइम देखा जाए तो मार्केट दोस्तों ओवरबॉट को ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है और मार्केट अभी के टाइम एक तेज़ी की तरफ यहाँ पे बढ़ता हुआ भी देखने को हम लोग को नजर आ रहा है। तो अभी के लिए देखा जाए तो मार्केट पर काफ़ी अच्छी जो तेज़ी है वो यहाँ पे देखने को कल के सेशन पर भी नजर आने वाली है और क्वार्टर थ्री पर भी। और साथ ही साथ अगर यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी का जो चार्ट पैटर्न के साथ अभी के लिए लास्ट जो कैंडल, जो लास्ट मार्केट के जो लास्ट पैंतालीस मिनट के जो कैंडल हम लोग को देखने को नजर आई थी उस पर भी काफ़ी अच्छी जो बायर्स का जो सिग्नल था वो हम लोग को देखने को नजर आया था। और जो देखने को नजर आया कि जो बुलिश स्पिनिंग टॉप कैंडल भी हम लोग को लास्ट मार्केट पर अच्छी खासी देखने को नजर आई थी, मोमेंट्स जो थे वो चेंज होते हुए भी हम लोग को नजर आए थे। तो अभी के लिए देखा जाए तो मार्केट पर जो बुलिश स्पिनिंग जो टॉप कैंडल यहाँ पे बन रही है तो उसमें संकेत काफ़ी अच्छा हम लोग को मिल रहा है नेक्स्ट सेशन मार्केट को लेकर। अब सवाल यहाँ पे खड़ा होता है कि अब क्वार्टर रिजल्ट में अब क्या होगा, आने वाला जो रिजल्ट है उसमें कंपनी की क्या फंडामेंटल नजर आ सकती है। तो अभी के लिए मेरी जो पर्सनल ओपिनियन इस स्टॉक पर जो निकल के आती है कि कंपनी में प्रॉफिट बन सकता है। रीजन क्या होने वाला है, रीजन ये देखने को मिल रहा है कि कंपनी की जो वर्तमान जो सेल है वो बढ़ती हुई नजर आ रही है, क्योंकि पिछले जो सेल थी उसमें दो करोड़ की अभी के टाइम जो है पिछले मार्च दो हज़ार तेईस के आंकड़ों के अनुसार अगर देखी जाए तो सेल अभी के टाइम देखा जाए तो दो से तीन करोड़ की अभी टाइम एक्स्ट्रा बढ़ती हुई नजर आ रही है और कंपनी का जो खर्च है वो भी काफ़ी कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो अभी टाइम टोटल आंकड़ों पर अगर देखा जाए तो कंपनी का जो प्रॉफिट दो करोड़ चौदह लाख का अभी टाइम बनता हुआ नजर आ रहा है। तो प्रॉफिट इस क्वार्टर रिजल्ट में भी, इस रिजल्ट के अंदर भी काफ़ी अच्छा बुक हो सकता है और कंपनी अगर डिविडेंड बोनस अगर कुछ पे आउट करती है तो दोस्तों फिर जो है डबल प्रॉफिट यहाँ पे हो सकता है। अभी के लिए कंपनी का इक्विटी पर जो रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है वो सिंगल एक प्रतिशत का मिल रहा है वर्तमान आंकड़ों पर। तो अभी के लिए देखा जाए तो फ्यूचर काफ़ी इंग्रेडिएंट यहाँ पे हो सकता है, पॉजिटिव जा सकता है। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई थी वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, जो भी चैनल पर नया है चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this.